सुप्रभात बच्चों, कैसे हो आप सब? आज मैं आपको नया पाठ पढ़ा रही हूँ, जिसका नाम है बेतला उद्यान की सैर। बेतला क्या है? बेतला एक राष्ट्रीय उद्यान है, जैसे सरिस्का अभ्यारण्य, रणथंभौर अभ्यारण्य, केवला उद्यान, इसी तरह बेतला भी क्या है? एक राष्ट्रीय उद्यान है। तो पाठ शुरू करते हैं। रमेश भैया के साथ मैं जीप से बेतला राष्ट्रीय उद्यान जा रहा हूँ। रमेश भैया के साथ, यानी खुद लेखक कह रहा है कि मैं रमेश भैया के साथ जीप से कहाँ जा रहा हूँ? बेतला राष्ट्रीय उद्यान। बेतला जो है वो कहाँ पर है? दक्षिण बिहार के पलामू ज़िले में है। कहाँ पर है? दक्षिण बिहार के पलामू ज़िले में ये बेतला उद्यान है। सुना है कि बाघ, जंगली हाथी, भेड़िया और न जाने कौन कौन से जानवर इस सुरक्षित वन में हैं। यानी इस जंगल में बाघ, जंगली हाथी, भेड़िया और पता नहीं कितने जानवर हैं। बाप रे, उनका तो नाम सुनकर ही डर लगता है। पर साथ में जब वन अधिकारी रमेश भैया हैं, तब डर कैसा? यानी इन सब जानवरों को देख करके इतने सुरक्षित वन में इतने सारे जानवर, बाप रे, उनका तो नाम सुनकर ही डर लग रहा है। पर जब साथ में खुद रमेश भैया हैं जो कि वन अधिकारी हैं तो डर कैसा? मैं धीरे से पास रखी बंदूक छूता हूँ और तन कर बैठ जाता हूँ। कितना भी बीहड़ जंगल हो, मैं डरूँगा बिल्कुल नहीं। अब कितना भी भयानक जंगल आ जाए, बीहड़ आ जाए, सुनसान जंगल आ जाए तो मैं बिल्कुल नहीं डरूँगा। साल के पेड़, ये साल का एक वृक्ष होता है। साल के पेड़ पास पास और घने हैं। बीच बीच में पलास के पेड़ों पर लाल फूल कितने सुंदर लग रहे हैं। यानी साल के पेड़ जो हैं वो पास पास घने लगे हुए हैं। बीच बीच में उनके पलास के पेड़ लगे हुए हैं जिन पर लाल फूल आ रहे हैं, बहुत सुंदर प्रतीत हो रहे हैं उन पलास के पेड़ों पर। सड़क के किनारे लड़कियाँ और औरतें लकड़ी के गट्ठर लादे जल्दी जल्दी गाँव लौट रही हैं। सड़क के किनारे क्या है, लड़कियाँ और औरतें वो लकड़ी के जंगल में आके लकड़ी बीनती हैं, लकड़ी के गट्ठर लाद लिए उन्होंने और अब गाँव जाने की तैयारी कर रही हैं। मुझसे भी छोटी एक लड़की बड़ा सा गट्ठर उठाए खड़ी है, बहुत भारी है शायद, तभी तो वह हाँप रही है, न जाने कितनी दूर ले जाना है ये भार। अब उनमें से एक छोटी सी लड़की थी और बड़ा सा गट्ठर उसके सिर पर रख दिया, बहुत भारी था और इसीलिए वो उससे चला नहीं जा रहा था, वो हाँप रही थी। न जाने कितनी दूर ले जाना है ये भार। पेड़ों के नीचे घनी झाड़ियों में पीले नारंगी फूल चमकते हैं। अब पेड़ों के नीचे जो घनी झाड़ियां उनमें कौन से फूल चमकते हैं? पीले नारंगी फूल। उद्यान के फाटक से अंदर घुसते ही हिरणों के कई झुंडों से भेंट होती है। जब गेट के यानी बगीचे के फाटक में जब अंदर घुसते हैं तो हिरणों का समूह से मुलाकात हो जाती है। ये हिरण एकदम पालतू हो चुके हैं। भैया बोले, हमारे निकट जाने पर भी वे घबराते नहीं हैं। अब भैया क्या बोले कि जो हिरण हैं ये पालतू हो गए हैं और हम यदि इनके पास भी जाएँगे तो भी ये घबराएँगे नहीं। तो बच्चों, आज यहाँ तक ही पढ़ेंगे। धन्यवाद।